गाइज ये साल केवल Shahrukh Khan ही नहीं, Ranbir Kapoor और Prabhas के लिए भी काफी ज्यादा जबरदस्त रहा है, क्योंकि इन दोनों की मूवीज भी Box office पर ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। यस गाइज, मैं बात कर रही हूँ Animal और Salaar की। और वहीं दूसरी तरफ Shahrukh Khan की मूवी Dunki ने भी Box office पर ले लिया है ब्लॉकबस्टर का टैग। हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Box office Score में। और गाइज आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Dunki, Salaar और Animal मूवी की Box office रिपोर्ट। गाइज आज Salaar का है Box office पर दसवां दिन, तो वहीं Dunki मूवी का है ग्यारहवां दिन और वहीं Animal मूवी का है आज Box office पर तीसवां दिन। तो गाइज अगर सबसे पहले बात कर ले Ranbir Kapoor की मूवी Animal की, तो गाइज इस मूवी को पब्लिक से काफी ज्यादा बढ़िया रिस्पॉन्स मिला और पॉजिटिव रिव्यूज होने की वजह से इस मूवी ने Box office पर केवल तीन दिनों में ही ब्लॉकबस्टर का टैग ले लिया था और अब ये मूवी Box office पर हो चुकी है ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर। तो गाइज अगर बात करें डिटेल्स की, तो ये movie Hindi language action thriller movie है और मूवी बनकर तैयार हुई थी संदीप रेड्डी वांगा के डायरेक्शन में और इनका डायरेक्शन होने की वजह से भी इस मूवी का बज़ आसमान छू रहा था। और गाइज इस मूवी में Ranbir Kapoor के साथ अनिल कपूर, बॉबी देओल और रश्मिका मंदाना नजर आए थे। तो वहीं मूवी का बजट था केवल 135 करोड़ रुपए और कम बजट होने की वजह से भी इस मूवी ने Box office पर काफी जल्दी हिट और सुपरहिट का टैग ले लिया था। और वहीं अगर अब बात कर ले इस मूवी के Box office collection की, तो गाइज इस मूवी ने अपने फोर वीक्स में 541 करोड़ 10 लाख रुपए का कारोबार कर लिया है। तो वहीं ये मूवी अपने फिफ्थ वीकेंड में लगभग चार करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो इस मूवी का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन आ रहा है 545 करोड़ 10 लाख रुपए। तो वही इंडियन ग्रॉस कलेक्शन आ रहा है छह सौ बावन करोड़ रुपए और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी अब तक दो सौ अड़तीस करोड़ रुपए का कारोबार कर चुकी है। तो इस मूवी का total world wide gross collection आ रहा है 890 करोड़ रुपए। गाइस अगर ये मूवी कुछ दिन और Box office पर टिकती है तो डेफिनेटली 900 करोड़ के करीब भी आ सकती है। और वहीं गाइस अगर आप बात कर लें Shahrukh Khan की मूवी Dunki की, तो गाइस इस मूवी ने भी Box office पर काफी ज्यादा धमाकेदार कमाई कर ली है। वैसे तो इस मूवी को Box office पर काफी ज्यादा मिक्स रिव्यूज मिले थे, बट मिक्स रिव्यूज मिलने के बावजूद इस मूवी ने Box office पर काफी बढ़िया कमाई करते हुए केवल तीन दिनों में ही हिट का टैग ले लिया था और अब ये मूवी Box office पर हो चुकी है ब्लॉकबस्टर। तो गाइज ये मूवी है Hindi language action comedy movie. और गाइज मूवी बनकर तैयार हुई थी राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन में और इस मूवी में Shahrukh Khan के साथ तापसी पन्नू, विकी कौशल और बोमन ईरानी नजर आए थे। गाइस मूवी का बजट केवल 120 करोड़ रुपए था और कम बजट होने की वजह से ही इस मूवी ने तीन दिन में हिट का टैग भी लिया और साथ ही में काफी बढ़िया कलेक्शन भी किया। तो गाइस अगर अब बात करें इस मूवी के Box office collection की, तो इस मूवी ने अपने आठ दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन किया है एक आठ करोड़ बाईस लाख रुपए का। तो वहीं नौवें दिन कमाए हैं सात करोड़ पच्चीस लाख रुपए और अपने दसवें दिन कमाई की है नौ करोड़ इक्यासी लाख रुपए की। तो अगर अब बात करें आज यानी कि इसकी ग्यारहवें दिन के कलेक्शन की, तो गाइस आज की ऑक्यूपेंसी कल से काफी ज्यादा बढ़ चुकी है और ये मूवी आज लगभग बारह करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का ग्यारह दिनों का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन आ रहा है एक सौ नब्बे करोड़ रुपए। तो वही इंडियन ग्रोस कलेक्शन आ रहा है दो सौ छब्बीस करोड़ रुपए और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का कारोबार कर चुकी है। तो इस मूवी का ग्यारह दिनों का total world wide gross collection आ रहा है तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए। तो गाइस Dunki हो चुकी है Box office पर ब्लॉकबस्टर।
वो उसे लाकर देता था।
तो गाइज अगर आप बात कर लें Prabhas की मूवी Salaar पार्ट वन की, तो गाइज इस मूवी को पब्लिक से काफी ज्यादा प्यार मिला और काफी ज्यादा पॉजिटिव रिव्यूज आने की वजह से इस मूवी ने अपने पहले दिन काफी ज्यादा धमाकेदार ओपनिंग ली थी। तो गाइज ये मूवी है Telugu language action thriller movie. तो वही मूवी बनकर तैयार हुई थी केजीएफ डायरेक्टर प्रशांत नील के डायरेक्शन में और इनका डायरेक्शन होने की वजह से ही इस मूवी का बस काफी ज्यादा बड़ा हुआ था और खैर ये मूवी लोगों की उम्मीदों पे खरी उतरी है। तो गाइज इस मूवी में Prabhas के साथ पृथ्वीराज, श्रुति हासन और जगपति बाबू नजर आए थे। तो वहीं इस मूवी का बजट था चार सौ करोड़ रुपए और ज्यादा बजट होने की वजह से ही इस मूवी को Box office पर हिट होने में थोड़ा समय लगा, बट अब इस मूवी ने Box office पर ब्लॉकबस्टर का टैग ले लिया है। तो गाइज इस मूवी को तेलुगु के अलावा हिंदी, कन्नड़ा, तमिल और मलयालम लैंग्वेज में भी रिलीज किया था। तो सबसे ज्यादा कमाई इस मूवी ने तेलुगु और हिंदी लैंग्वेज में ही की है। तो अगर सबसे पहले बात कर लें इस मूवी के हिंदी लैंग्वेज कलेक्शन की, तो गाइज इस मूवी ने हिंदी में सात दिनों में कलेक्शन किया है एक सौ दस करोड़ अड़तालीस लाख रुपए का। तो वहीं आठवें दिन कमाए हैं छह करोड़ बाईस लाख रुपए और नौवें दिन कमाई की है सात करोड़ पचास लाख रुपए की। तो अगर अब बात करें आज यानी कि इसके दसवें दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से काफी ज्यादा बढ़ चुकी है और ये मूवी आज लगभग दस करोड़ रुपए का हिंदी नेट कलेक्शन कर सकती है। तो इस मूवी का दस दिनों का हिंदी नेट कलेक्शन आ रहा है एक सौ चौंतीस करोड़ बीस लाख रुपए। तो वहीं हिंदी ग्रोस कलेक्शन आ रहा है एक सौ साठ करोड़ रुपए। तो गाइज अगर अब बात करें इस मूवी के ऑल इंडिया नेट कलेक्शन की, तो इस मूवी ने अपने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन किया था एक सौ सात करोड़ रुपए का। तो वहीं आठ दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन किया है तीन सौ नब्बे करोड़ पच्चीस लाख रुपए का और अपने नौवे दिन कमा लिए हैं तेरह करोड़ पैंतीस लाख रुपए। और अगर अब बात करें आज यानी कि इसके दसवें दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से काफी ज्यादा बढ़ चुकी है और इस मूवी को संडे का पूरा भरपूर फायदा मिल रहा है। तो गाइज ये मूवी आज लगभग सोलह करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का दस दिनों का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन आ रहा है चार सौ उन्नीस करोड़ दस लाख रुपए। तो वह इंडियन ग्रोस कलेक्शन आ रहा है चार सौ निन्यानवे करोड़ छप्पन लाख रुपए। और ओवरसीज मार्केट में इस मूवी ने अब तक एक सौ करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो इस मूवी का दस दिनों का total world wide gross collection आ रहा है छह सौ अड़तीस करोड़ इकतीस लाख रुपए। तो गाइस Salaar मूवी भी हो गई है Box office पर ब्लॉकबस्टर। और गाइस ये थी Animal, Salaar और Dunki मूवी की Box office रिपोर्ट। आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और आप लोगों को इन तीनों मूवी में से कौन सी मूवी सबसे अच्छी लगी मुझे जरूर बताइएगा। और इसी तरह की Box office collection के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।